Welcome viewers, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel new knowledge में। और दोस्तों सबसे पहले ये Disclaimer, और जो शेयर मार्केट में नई एंट्री लेना चाहते हैं, नया डीमेट अकाउंट खुलवाना चाहते हैं, सो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक डाल दिया दोस्तों न्यू अकाउंट के लिए। सो आप लोग क्लिक करके बेस्ट ऑफर की जानकारी ले सकते हैं। सो फटाफट बात करते हैं yes bank. और जैसा कि मेरा एजुकेशनल चैनल है, सो मैं अपनी वर्किंग, अपनी कैलकुलेशन आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। जो भी मुझे मेरी निजी प्रोबेबिलिटी लगती है इसे मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। और कोशिश मेरी ये रहती है आप लोग उससे कुछ सीखें और सही डिसीजन लेने में आपकी हेल्प हो पाए। सो दोस्तों सबसे पहले yes bank की बात करेंगे। इसमें मैंने बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं और जो लोग मुझसे जुड़े हैं उनको पता है कि मेरी प्रोबेबिलिटी जो मैं टेक्निकल बेस पे बताता हूँ वो बिल्कुल अभी तक सटीक बैठी है इन yes bank. और अगर कोई नया है तो उनसे कहूँगा मेरे लास्ट के 2-3 वीडियो देख लो, आपको क्लैरिटी आ जाएगी। सो जैसे कि मैंने बोला था कि ये एक स्टेज में आके 17 से 20 की रेंज में रेंगने लग जाएगा दोस्तों। सो आप लोग देख सकते हो पिछले 2-3 दिन से ये रेंगना शुरू कर दिया दोस्तों। और जिसने भी आप लोगों को बोला था 20 रुपये से ऊपर ख़रीद लो, ये होने वाला है, वो होने वाला है, गुब्बारा में हवा भर दी थी न्यूज़ की, और 20 रुपये से ऊपर लेके बैठे हुए हैं। आज वो लोग पछता रहे हैं और वेट कर रहे हैं कि कब ये 20 के पार जाएगा। सो मैं इसमें अपनी राय दूंगा दोबारा से दोस्तों, और होप आप लोगों को थोड़ा सा और क्लैरिटी मिल पाएगी। पहली चीज़ आज देख लेते हैं, जो कल ये क्लोज हुआ था 18 रुपये 85 पैसे पे क्लोज हुआ था, 18.85 पे। और इस ओपन हालांकि 5 पैसे ऊपर की ओपनिंग दी है इसने, और यही इसका हाई। अगर हम बाय और सेल के ऑर्डर की बात करें तो दोस्तों ज़्यादा फ़र्क नहीं है, 60-40 का रेशियो है। मीन्स कह सकते हो ये एक साइडवे रेंज में ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया है इसने, जैसे मैंने बोला था आपसे। सो आगे बढ़ते हैं। और गिरावट के पीछे मेन रीज़न यह है दोस्तों, जो एक एसेट क्वालिटी के ऊपर एक रिपोर्ट आई थी कल के आर्टिकल में, उसके वजह से गिरावट हुई है दोस्तों। और जैसा मैंने prediction किया था कि कम से कम इसको 2 क्वार्टर देखने पड़ेंगे सारे इन्वेस्टर को, जो भी रिटेल इन्वेस्टर हैं, तभी जाके इसके अंदर एक अच्छा मूव आ सकता है। सो इसमें भी आप देख सकते हो 2 क्वार्टर का जिक्र किया हुआ है और उन्होंने बोला है कि इनको स्ट्रेस का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि जो इनकी मेन फंडिंग है वो होटल और <clears throat> जो पर्टिकुलर कह सकते हो कि जो कोविड की वजह से ज़्यादा जिनको इफ़ेक्ट पड़ा है उन सेक्टर्स में ज़्यादा इनकी फंडिंग है, और उसी की वजह से इनको आगे और प्रॉब्लम का फेस करना पड़ सकता है। सो होटल और रियल एस्टेट में इन्होंने ज़्यादा एक्सपोजर है इस बैंक का, और इसी वजह से आज हमें इसके अंदर गिरावट देखने को मिली।
और हालांकि दोस्तों इसके अंदर न्यूज़ की कोई कमी नहीं है पर्टिकुलर yes bank के लिए। आप रोज़ देख सकते हो कोई ना कोई 2 या 3 पॉजिटिव न्यूज़ इसके बारे में लगातार आ रही हैं। जैसे HDFC के साथ भी हुई थी अभी लास्ट, और एक और हुई थी। तो ये लगातार कोशिश तो अच्छी है इनकी। एक और न्यूज़ निकल के आ रही है कि new line of E series debit card शुरू करने जा रहे हैं। सो ये भी बहुत अच्छा स्टेप है। और ई वायर सॉफ्टेक के साथ भी प्रीपेड कार्ड भी लॉन्च करेंगे। तो दोस्तों कह सकते हो कि पॉजिटिव न्यूज़ की भरमार है yes bank के अंदर। बट पॉजिटिव न्यूज़ से दोस्तों काम चलने वाला नहीं है। जब तक ये पॉजिटिव न्यूज़ कह सकते हो ग्राउंड लेवल पे नहीं आती है, ये काम स्टार्ट नहीं करते हैं उन सब फीचर्स में, सो और उसका इम्पैक्ट हमें बैलेंस शीट और Profit or loss में नहीं देखने को मिलता, तब तक ये न्यूज़ का कोई ज़्यादा असर नहीं है दोस्तों। ये सिर्फ कह सकते हो कि हम जैसे रिटेल इन्वेस्टर के माइंड को एक डाइवर्ट करने वाली बात है कि लगातार पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। सो दोस्तों हो जाएगा तो अच्छी बात है, मैं भी पॉजिटिव हूँ yes bank के लिए, बट शॉर्ट टर्म में नहीं हूँ पॉजिटिव दोस्तों। मैं थोड़ा सा लॉन्ग टर्म वालों के लिए मैं बोलूँगा कि अगर लॉन्ग टर्म प्रॉस्पेक्टिव है तो आपका पॉजिटिव होना इसमें जायज़ है। बट अगर आप सोच रहे हो कि ये आपको 15 दिन या 1 महीने या 2 महीने के अंदर 4 गुना 5 गुना करके दे देगा, तो वो आपकी जो कह सकते हो इच्छा है, जो आपकी एक्सपेक्टेशन है इससे पर्टिकुलर, वो मेरी प्रोबेबिलिटी के हिसाब से सही नहीं लगती है। सो अब बात कर लेते हैं, जैसे कि ये ऑलरेडी प्रेशर में है, तो मैं तो इसके अंदर एक ही राय रखता हूँ दोस्तों, जब ये 17 रुपये 27 पैसे का जो इसका सपोर्ट है, इसको लगे कि ये तोड़ने वाला है, तो मैं तो इसमें एग्ज़िट कर जाऊँगा और बिल्कुल नहीं सोचूंगा कि क्यों कर रहा हूँ मैं एग्जिट, चाहे लॉस हो चाहे Profit हो। सो ये तो मेरी इसमें राय है। और दूसरा, जब ये अपना 21 रुपये वाला जो एक रेसिस्टेंट है उसको अगर ब्रेक करता है तो जाहिर सी बात है इसमें हमें एक तेज़ी देखने को मिलेगी। बट वो तेज़ी दोस्तों मैं बार बार कह रहा हूँ इतनी लंबी नहीं होगी कि ये 35 40 50 पहुँच जाए, ये आपको ध्यान रखना है। एक सीमित दायरे में तेज़ी आएगी, 2 से 3 दिन अपर सर्किट लग सकता है, क्योंकि न्यूज़ की बेस पे। और न्यूज़ के बेस पे दोस्तों मेरे हिसाब से ज़्यादातर लोग न्यूज़ के पीछे स्टॉक को बाय कर लेते हैं। किसी ने बोला 45 टारगेट जाएगा, किसी ने ये बोला, हवाबाजी के चक्कर में फंसे हुए हैं लोग 20 रुपये से ख़रीद के ऊपर इसको। और मेरा बिल्कुल वो नहीं है मोटिव कि मैं किसी भी ऐसे स्टॉक के बारे में वाह वाह करूं कि आप लोग फंस जाएं। मेरे को वो चीज़ ज़्यादा ठीक लगती है। आप कोई रैली मिस कर जाओ दोस्तों, आपके पैसे 1 लाख से 1.5 लाख हो जाए या नहीं हो वो फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन 1 लाख से 50,000 नहीं होने चाहिए। सो मेरा यह है कि सबसे पहले अपनी कैपिटल को बचाओ, इसमें फोकस होना चाहिए। और बड़े बड़े जो भी इस मार्केट से एक्सपर्ट हैं उनका भी यही है दोस्तों। सो मैं उन्हीं के साथ में हूँ और मेरे को भी वो रूल बहुत पसंद है। सो आप लोग को ये सब ध्यान रखना है। 21 रुपये के बाद एक तेज़ी आ सकती है और वो 26 से 28 रुपये तक जा सकती है, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन जब ये 17 का ये 17 रुपये 27 पैसे जो है इसको तोड़ता है तो एक भारी गिरावट और देखने को मिलेगी। फिर ये अपने वही 14 से 16 वाली रेंज में आके घूमने और मंडराने लग जाएगा। सो ये थी मेरी इसमें राय। आप लोग डिसएग्री भी हो सकते हैं, लेकिन जो लोग मेरे साथ yes bank को देख रहे हैं, मेरे पुराने वीडियो भी देख रहे हैं, उनको समझ में आ जाएगा कि मैंने ऐसा बोला तो बोला क्यों। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर चीज़ थोड़ा सा भी आपको लग रही हो कि मैं हितकारी बात कर रहा हूँ तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.